अब स्किल इंडिया की ट्रेनिंग लेकर ही नवकरी करने जाए विदेश अगर कोई भी भरतिय विदेशों में नवकरी के लिए जाना चाहता है तो उसे आप भारत सरकार दोरा शुरू किये गए स्किल इंडिया डेवलप्मेंट की अनिवारियवन निसुल्क ट्रेनिंग लेकर ही जाना होगा यह ट्रेनिंग SMAX स्किल डेवलप्मेंट लिमिटेड दोरा दी जा रही है पूरे देश में इस तरह के अभी सिर्फ दो ही केंदर शुरू किये जा रहे है एक नई दिल्ली में और दुसरा मुंबई में मंबई केंदर के उद्गाटन के समय आये भारतिय विदेश मंत्रालाई के सचिव नैनेश और मुले इन्होंने कहा कि अरब देशों में नवकरी करने जा रहे है मजदूरों की हर तरह की सुरक्षा के लिए भारत सरकार बहुत गंबिर है और इसके लिए हर संभव कदम उटा रही है इस आउसर पर उन्होंने विदेशों में भारतिय मजदूरों की सुरक्षा के लिए उटाये जा रहे है अनेक कारियों का उलेक किया विदेशों में नवकरी के लिए जाने वाले महिला मजदूरों के लिए भी विशेश ध्यान रखा जा रहा है भारत सरकार ने विदेशों में नवकरी कर रहे है भरतियों के लिए इंडियन कम्यूनिटी वेलफेर फंड की स्थापना की गई है और विदेशोक के लिए सभी भरतिये दुतावासोक को इस फंड का उपयोग करने का अधिकार देते हुए उनसे कहा गया है कि वे हर जरुरतमंद भरतिये के लिए फंड को खर्च करें देखें आप जानते हैं कि आखाती देशों में हमारे कुछ कुल मिलकर 85 लाक लोग रहते हैं इसमें ज्यादा तर श्रमिक लोग है और इन श्रमिकों का बहुत शोशन होता है हर साल करीबन 7-9 लाक जो लोग है वहां जाते है तो हमारा उद्देश है कि यह जाने वाले लोग जो है वो सजग होकर जागरुत होकर जाएं वहां किस तरह की परिस्थिती है सामाजिक आर्थिक धार्मिक परिस्थिती उसके बारे में किस तरह का उनका कॉंट्राक्ट है किस तरह से उनको चौकसी से रहना चाहिए और किस तरह से अगर संकट कोई आ जाएं तो विदेश पंत्रा लगंका जो दूतावास होते हैं आप सब लोग के भारतिय camar आवास जो होते हैं सुनको किस तरह से संपरिकरे इस तरह का एक जो मूलमुत मावलिक उनको प्रशिक्षन देना ज़रूरी है उससे जो हम मैं काम कर रहे है वदूतावास की तरफ से उसको आधिक बल मिलेगा तो यह इसके उपर उद्देश है भारत सरकार का इस वक्त यह उद्देश है कि विदेश में कोई भी भारती है किसी भी हालात में विपन नावस्था में नहीं रहेगा उसको भारत सरकार समरक्षन देगी उसको ज अभी हमने पाइलट बेसिस पे शुरू किया यहां मुंबई में दो हफ्ते पहले थीन हफ्ते पहले अभी 15 सो लोगों को प्रस्रिक्षन मिल चुका यह सब लोग विदेश जाएंगे ऐसा नहीं कि प्रस्रिक्षन मिलने के बाद यहां रहेंगे हम उन्हीं लोगों को चुन र प्रढक्र रजय और आए ऑवं यम्हिं है मिलके हमने この बना दिये हैं हमने ट्रे इनिंग फर futures दिल्ली में उसका आब किया है अरो इसका यह लोगों तक ले जाने का पहला जो है भर सख प्रयास दिल्ली से शुरू हो रहा मुंबई से शुरू हो रहा है और दिल्ली में अगले हम अपते हम वहां पर इसका अनावरन करेंगे धन्यवाद